महराश्ट्र में मांसून के आकरी दोर में हुई बारिश से फसले बरबाद हो गई इसका असर प्याच की नई फसल पर पड़ा है इसकी वजह से तड़के में महंगाई का चौंक लगनात तय है मुंबई महानगर में प्याच का भाव आस्मान छूने लगा है माना जा रहा है कि वीपावली तक प्याच फिर देश वासियों को फुराएगी महराश्ट्र के नासिक जिले में इशिया के सबसे बड़ी प्याच मंडी है लेकिन यहाँ प्याच की कमी देखी जा रही है नहीं प्याच नहीं आने से पुरानी प्याच का भाव प्रते दिन बढ़ रहा है व्यापारियों का मानना है कि प्याच के दामों में वृद्धी की एस्थथी अक्टूबर के आखर तक कायम रहेगी नासिक लासर गाओं के प्याच व्यापारी भागवत सोनावडे ने बताया कि महराश्ट्र में हुटेल और रेस्टोरेंट शुरू होने से भी प्याच की मांग बढ़ चुकी है